पुलिस अधिक्षक को मुख्विर्क से सोचना मिली की ओडिशा से अबैध मादक पदार्थ गांजा सफेद एक रंग की इनुबाकार में ओडिशा से महासमूंद होते हुए महाराष्ट के ओर जाना बाले है तब ही जिली में प्रिबेश करने वाले समझते पॉइंटों पर पुलिस बल तैनात कर संदिख्ध बाहन की जान्च की जा रही थी इस दोरान इनुबाकार को धर्दबोंचा है वही मोकी पर 80 पेकेटों में कुल 80 किलोग्राम गांजा मिला है वही कांजी की कीमत 20 लाग रुपी बताई जा रही है माननी पुलिस अधिक्षक महदे के निर्देशन में सभी थाना प्रमारी को निर्देशन किया गया था कि अवयत माधाक्तागार्तों के परिवान पर रोक लगाएगे जिस क्रम में सिंगोडा पुलिस एवं साइवल से द्वारा संयुक्त कारवाई करते हुए एक इनुवा कार को जो उडिसा संभलपूर से महासमुन होते हुए महरास्ट की और जारिती गांजा परिवान करते हुए पकड़ा गया है सर गाड़े में कितना गांजा मिला कितने आरूपी थे इनुवा कार में 80 किलो गांजा पकड़ा गया है जिसकी कुल किमत 20 लाग रूपय है आरूपी कौन सर कहां से ला रहे थे क्या है इस गांजा परीवन की कारवई में दो आरूपी पकड़े गया है जिनका नाम है एक का नाम करन है और दूसरे का नाम है मोहन पाड़ोरंगा